प्रतिशत वार्षिक की दर है, ठीक है, ये दिया हुआ है इसने। D P by D T जो है पाँच प्रतिशत वार्षिक दर है इसकी, पी में वृद्धि, पी में जो इंक्रीज है वो पाँच परसेंट की दर से है। तो इसे हम सोल्व करेंगे, पी को इसके डिवाइड में ले आएंगे तो ये हो गया D P over P equal to five, ये कितना जाएगा one by twenty, one by twenty D T. फिर इसका इंटीग्रेशन कर देंगे दोनों साइड का, तो ये हो जाएगा log P equal to one by twenty T और प्लस एक कांस्टेंट ले लेंगे, ठीक है। फिर हम एक इसमें कंडीशन अपने आप बना लेते हैं कि टी इक्वल टू जीरो, यानी कि जब हम पैसे दे रहे हैं उस वक्त अगर मूलधन जो है प्रिंसिपल अमाउंट जीरो है, पी जीरो, ठीक है, तो टी इक्वल टू जीरो पे P equal to P zero लिखेंगे, तो log P zero, P zero यहाँ करें और ये हो गया one by twenty into zero और प्लस सी, तो ये तो जीरो ही हो गया सारा, ये सी की वैल्यू आ गई log पी जीरो, इसे यहाँ पर रख देंगे तो log P equal to one by twenty T plus log P naught या पी जीरो, इसको इधर ले आओ तो ये हो जाएगा log P minus log P zero equal to one by twenty T. अब ये log में अगर x माइनस वाई लिखे हों तो x बटे y हो जाता है ये, तो इसे लिख लेंगे हम log P over P zero equal to T by twenty या वन बाई ट्वेंटी टी। या इसे अगर log को यहाँ से हटाएं तो इसे लिख लेंगे हम कितना, P over P naught equal to, ये ई की पावर हो जाती है, यहाँ से log हटता है तो ये ई की पावर हो जाती है क्योंकि यहाँ ई बेस है तो ये ई की पावर होती है, तो ई की पावर हो जाएगी वन बाई ट्वेंटी कितना हो गया पॉइंट जीरो फाइव और टी ये आ गया, या पी इक्वल टू हो गया P naught e to the power point zero five T. अच्छा, अब ये कहता क्या है हमारे से कि हाँ एक हज़ार रुपये जमा कराए जाते हैं इस बैंक में, एक हज़ार रुपये यानी कि शुरुआत में पी नोट जो है वो एक हज़ार रुपये है।
जी इसका अमाउंट है टू पॉइंट फाइव
तो ये बताओ इसमें दस वर्ष बाद ये राशि कितनी हो जाएगी, तो दस वर्ष बाद निकालना है हमें, तो करो इसमें जमा, पी नोट को लिखो कितने हो गए एक हज़ार, टी को लिखो कितना दस, दस साल। तो p equal to कितना हो जाएगा, पी नोट तो हो गया एक हज़ार है ना, ये लिख लेंगे हम एक हज़ार e to the power zero point zero five और टी की वैल्यू दस, तो क्या होगा ये एक हज़ार और इसकी गुणा हो जाएगी तो पॉइंट इधर किसका यानी कि जीरो पॉइंट फाइव हो गया ये, ठीक है भाई, एक पॉइंट पॉइंट जो इधर प्लेस एक हो गया।
हाँ जी।
अब इसकी वैल्यू लिख लेंगे एक हज़ार
One point six four eight.
और इसकी कितनी है one point
Six four eight.
six four eight, तो इसकी मल्टीप्लाई करेंगे, तीन इधर खिसक जाए तो ये हो जाएगा सोलह सौ अड़तालीस रुपये हो जाएंगे पी इक्वल टू।
तो भैया कल मेरा गलत।
तो इसमें जो है ये दिया हुआ है कि जीवाणुओं की संख्या में वृद्धि की दर, ठीक है ना, growth rate in the count of bacterias is proportional to the number present in the number of bacterias present in pot. जो उसमें जीवाणु हैं उनके अनु-, समानुपाती है, जितने उसमें हैं उसके अंदर उसके प्रोपोर्शनल में है, ये दिया हुआ है, इसके समानुपाती है। तो हम इसे करेंगे d x by d t equal to k x, ठीक है। जब ये प्रोपोर्शनल का साइन हटाते हैं समानुपात का, तो हम के से एक कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करते हैं। तुमने पढ़ी रहे हो फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, बहुत जगह आता है ये। अच्छा, अब जैसे हम पहले से करते आ रहे थे वैसे ही इसे कर लेंगे इन्हें सोल्व। तो डी एक्स ओवर एक्स यहाँ लिख लेंगे और के डी टी इसका इंटीग्रेशन कर लेंगे दोनों साइड का, तो ये हो जाएगा log x
K T plus C.
equal to k t plus c. अब इसने कहा है कि शुरुआत में जो बैक्टीरिया है उनकी काउंट, उनकी संख्या एक लाख है, ठीक है, शुरुआत में एक लाख है, तो इसे हम अगर लिख लें t equal to zero, t equal to zero पर x, अगर एक्स नोट कह दें, चलो अभी एक लाख नहीं लिख रहे, यानी कि शुरुआत में अगर ये एक्स जीरो है तो इसे कैसे लिखेंगे, log x equal to k t की वैल्यू जीरो है प्लस सी, ये तो जीरो हो गया और x की जगह एक्स नोट हो गया, तो ये c की वैल्यू आ गई है log x नोट, इसे यहाँ पे रख लेंगे हम, तो log x equal to k t plus
Log
log x naught, इसे इधर ले आएंगे, है ना। तो इस तरह कई सवाल हो चुके हैं हमारे। तो ये हो जाएगा अब log x minus log x naught और इक्वल टू के टी, और ये हो जाएगा फिर log x over x naught equal to K T. अच्छा, अब ये शर्त एक दी है इसने कि दो घंटों में इनकी संख्या में दस प्रतिशत की वृद्धि होती है, दो घंटे में। तो
टाइम दो घंटे और टेन परसेंट की यानी ten upon hundred one upon ten.
हाँ, टी इक्वल टू तो टू, ठीक है, टी इक्वल टू तो है टू आवर्स, दो घंटे में, और वृद्धि होती है दस परसेंट की, यानी कि शुरू में अगर एक लाख थे तो एक लाख के दस परसेंट कितना हो गया बताइए, ten percent of one lakh कितना हो जाएगा, एक लाख और गुना दस और बटे में सौ, ठीक है, एक जीरो तो इकट गई और एक जीरो इकट गई, कितना आ गया, दस हजार आ गया ये। तो दस हजार जो है बैक्टीरिया दो घंटे में बदल जाते हैं, बढ़ जाते हैं।
दो लाख कितने
तो अगर एक्स नोट, हमारा एक्स नोट जो है शुरुआत में एक लाख था, है ना, जब हमने शुरुआत ली तो बैक्टीरिया जो है उस किसी बर्तन में रखे हुए थे वो एक लाख थे, और उसके बाद एक्स जो है वो हो गया है कितना, एक लाख तो पहले थे और दस हज़ार बढ़ गए दो घंटे में, तो एक लाख प्लस दस हज़ार, तो एक लाख दस हज़ार हो गए ये, ठीक है, ये हो गए एक लाख दस हज़ार। तो इसे रखेंगे अब हम, टी का मान ये, एक्स का मान ये और एक्स नोट का मान ये, ये इसमें रखो इस वाली इक्वेशन में, इक्वेशन वन कह दो इसे, तो इसमें रखेंगे, देखो अब रखो इसे, एक्स का मान कह रहे थे हम एक लाख दस हज़ार रखने को, और एक्स नोट का मान था एक लाख जो शुरुआत में थे बैक्टीरिया, और इक्वल टू के और टी का मान था टू। अभी देखो इसमें ये चार जीरो तो कैंसिल होगी, तो कितना आ गया ये लॉग इलेवन बाई टेन, इसका कुछ मान वान तो दिया ही ना इसने, इलेवन बाई टेन लिख लो या वन पॉइंट वन लिख लो, ठीक है, one point one equal to two K, two K है यानी कि के का मान क्या निकल सकता है यहाँ से, one by two log eleven by ten ही लिख रहा दिखे है बुक में है, तो ये आ गया के की वैल्यू आ गई one by two log eleven by ten, ये के की वैल्यू है। और ये हमसे पूछना चाहता है कितने घंटों में जीवाणुओं की संख्या दो लाख हो जाएगी, ठीक है, ये कितने घंटों में दो लाख हो जाएगी ये हमसे पूछना चाहता है।
के की वैल्यू मांगा
तो ठीक है, ए की जो वैल्यू है इसे यहाँ पे रख देंगे हम, तो इक्वेशन जो हमारी ये बनी हुई थी वन, इसमें रख रहे हैं, तो log x over x naught equal to k की वैल्यू रख रहे हैं one by two log eleven by ten t. ठीक है, टी यहाँ शुरू में रख ले रहे हैं, नहीं तो ऐसा लगेगा जैसे टी इसके साथ मल्टीप्लाई में हो। अच्छा, अब ये कह रहा है कि जब उनकी जीवाणुओं की संख्या जो है वो दो लाख हो जाएगी, जो बैक्टीरिया की काउंट है वो अगर वो दो लाख हो गई, शुरुआत एक्स नोट कितना है, जो शुरुआत में बैक्टीरिया है हमारे एक लाख, फिर हो गए वो दो लाख, तो उसे कितना समय लगेगा ये हमसे निकलवाना चाह रहा है इसमें, कितने घंटों में दो लाख हो जाएगी, तो रखो इसमें, तो लोग एक्स की वैल्यू रख लेंगे टू लाख, टू लाख होगी ये, over x naught one lakh हो जाएगी, equal to one by two t का मान निकालना है, और लोग इलेवन बाई टेन। अब ये पाँच जीरो तो पूरी कटी गई, तो लोग टू आ गया, ये टू भी इधर ही आ गया, तो टू लोग टू और डिवाइड में आ जाएगा ये लोग इलेवन बाई टेन, पता नहीं देख लो अब जो लिख रहा हो तुम्हारे में, टी की वैल्यू ये आ गई निकल के, ये आंसर है इसका। थर्ड क्वेश्चन में हम इसे देखो क्या लिख लेंगे, इसे e to the power x into e to the power y लिख लेंगे, ठीक है, और फिर इसमें क्या करेंगे, वाई वाले तो एक साथ, यानी कि इस e to the power y को तो यहाँ ले आएंगे और डी एक्स को इधर ले जाएंगे,
समाकल कर देंगे
ठीक है, इनका समाकलन करेंगे, इसे ऊपर लिख लो e to the power minus y d y, और इसे लिख लेंगे e to the power x d x, और इसका इंटीग्रेशन करेंगे, तो इसका इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, e to the power minus y और फिर माइनस, माइनस क्यों आया, क्योंकि ये माइनस है पावर में, है ना, ये इसका इंटीग्रेशन हो गया, इस इधर e to the power x का e to the power x हो गया और प्लस एक कांस्टेंट हो गया। इस कांस्टेंट को इधर मान लो, इधर मान लो, एक ही बात है, इधर भी मान सकते हैं हम, ठीक है, और फिर इस, इसको इधर ले जाओ, तो ये हो गया e to the power x
plus e to the power minus y.
plus e to the power minus y, ठीक है, और इक्वल टू सी, बस ये इसका आंसर आ गया।